दोस्तों, जय माता की राधे राधे आप सभी को। तो जैसा कि मैंने फर्स्ट पार्ट में बताया था कि मैं बनारस आई हुई हूँ और ये सेकंड पार्ट में मैं दिखा रही हूँ आप सबको अस्सी घाट में, अस्सी घाट पे आई हूँ। तो ये घाट बहुत ही प्रसिद्ध है और बहुत सुंदर लगता है यहाँ पे। यहाँ पे आके बहुत सुकून होती है और सब लोग यहाँ गंगा आरती देखने के लिए आते हैं, गंगा मैया का दर्शन करने आते हैं, घूमने के लिए आते हैं, बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे हम लोग आए थे करीब थोड़ा लेट हो गया था आने में तो आरती नहीं देख पाए। तो अभी नेक्स्ट टाइम में गंगा मैया हम लोग को आरती के लिए बुलाएंगी। तो इस तरह से लाइन से छः सात घाटे यहाँ पे हैं, जैसे तुलसी घाट है, जैन घाट है, ऐसे ऐसे करके पाँच छः घाटे हैं। उसके बाद आएगा हरिश्चंद्र घाट आएगा, फिर मणिकर्णिका घाट आएंगे। तो यहाँ पे देखने में ऐसे वॉक करते करते हम लोग दस, साढ़े दस बजे तक यहाँ पे थे, बहुत अच्छा लग रहा था और देखने में भी बहुत सुकून हो रहा, लग रहा था यहाँ पे। और काफ़ी लोग आए हुए थे तो अच्छा लग रहा था। तो इस तरह से हम लोग ने पूरा वॉक करके गंगा मैया का दर्शन किए और यहाँ पे देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा था। ज़्यादा बड़ा वीडियो ना हो करके इसके लिए मैंने कट करके ज़्यादा नहीं ली हूँ वीडियो। तो अभी हम लोग ने जाके फिर गंगा मैया का दर्शन किया। आप सब भी गंगा मैया का दर्शन करिए। फिर गंगा जल को हम लोग ने अपने ऊपर स्पर्श किए और हम लोग यही बातें कर रहे हैं, एक दिन यहीं पे आके अपने को मिल जाना है इसी गंगा में। तो इस तरह से हम लोग ने गंगा मैया का करने के बाद होटल में गए, खाना खाए। खाना खाने के बाद रात को आके सो गए। फिर उसके बाद हम लोग सुबह उठ के नहा धो के रेडी होके फिर हम लोग ने नौ बजे के करीब काशी विश्वनाथ मंदिर गए। अभी तैयारी कर रहे हैं मंदिर जाने के लिए। तो देखिए सब हम लोग ने सामान पैक कर लिए हैं। अभी हम लोग ज़्यादा नहीं रुकेंगे क्योंकि गर्मी बहुत है यहाँ पे। तो दर्शन करने के लिए हम लोग बाहर आए, उसके बाद ये हम लोग ने फ़ोटो निकाले हैं। तो क्योंकि अंदर ले जाना अलाउड नहीं है। और मैं ये भी बता दूँ, जो बाल गोपाल लेके आएंगे उनको नहीं लेके जाने दिए गए। मेरे बाल गोपाल एक पुलिसकर्मी थे, उनके पास थे, वही उनको देख रहे थे। तो मुझे ये थोड़ा सा अच्छा नहीं लगा, मेरे बाल गोपाल को मैं लेके गई थी, वो नहीं दर्शन कर पाए। उसके बाद चलिए कोई बात नहीं, फिर उसके बाद हम लोग ने होटल में आए, खाना वगैरह खाए और खाना खाने के बाद घर की तरफ गए। फिर थोड़ा टाइम हम लोग ने शॉपिंग वगैरह किए, साड़ियाँ वाड़ियाँ लिए हैं, जो भी शॉपिंग किए हैं। अगर आप बोलेंगे तो वीडियो में हम लोग दिखाएंगे। अब हम लोग जाने के लिए तैयारी कर रहे हैं, सब पैकिंग वगैरह कर रहे हैं। अभी बाल गोपाल को इसमें रख के मैं इनका चैन लगा दूँगी। इसमें इनको सॉस लेने के लिए मिलता जमता है, तो मैं इनको बैग में भी रख के गाड़ी पर भर सकती हूँ। तो हम लोग ने अभी रुकने वाले थे और दिन, लेकिन यहाँ पे गर्मी बहुत है, इतना ज़्यादा गर्मी है, बाहर निकल रहे हैं तो आग के जैसा फेंक रहा है। तो इसके लिए मेरे हस्बैंड बोल रहे थे कि अभी गर्मी बहुत है तो हम लोग चलते हैं। तो हम ये बताना चाहते हैं कि मैं हम लोग कहाँ रुके थे, ये मैंने पहले वीडियो में बताई थी। तो देखिए मेरा खुद का फ्लैट है, यहाँ पे मेरा बनारस में चार मंजिले का मेरा अवलेशपुर में फ्लैट है। तो ये इसमें हम लोग ने टू बी एच का बनाए हुए हैं। एक फ्लोर पे चार फ्लैट है, जिसमें एक फ्लैट में हम लोग ताला मारे हुए हैं। ये फ्लैट हम लोग का दिखा रही हूँ मैं आप सबको थोड़ा, क्योंकि मैं आई तो बहुत लेट आई थी। ये फ्लैट में सुबह झाड़ू पोछा वाली सुबह ही आती है तो जब हम लोग ने पहुँचे तो एक डेढ़ बज चुका था। तो उस दिन मैं आने के बाद यही सब बहुत काम की तो बहुत थक गई थी, बहुत धूल मिट्टी था, क्योंकि ये फ्लैट बंद रहता है। एक हम लोग ने अपने लिए बंद किए हैं घूमने आने के लिए, पर कोई ज़्यादा आता नहीं है क्योंकि सब लोग मुंबई रहते हैं तो घर वाले जो रहते हैं घर पे वो नहीं आते हैं। तो इस तरह से मेरा फ्लैट है यहाँ पे, एक पे हम लोग ताला मार के रखे हैं। अभी आप सबको ऊपर ले चलते हैं, ऊपर से व्यू दिखाते हैं, ऊपर से भी बनारस आप सबको दिखाएंगे। तो हम लोग जा रहे हैं ऊपर, क्योंकि ये तीन फ्लोर का है, नीचे राउंड ग्राउंड फ्लोर पे पार्किंग बनाया हुआ है, तो एक फ्लोर पे चार फ्लैट है। यहाँ पे से जाने वाला है, लिफ्ट का जगह छुटा हुआ है, तो अगर कभी लाइफ में लगाना पड़े तो हम लोग टेरिस पे आ गए हैं। ये टेरिस का व्यू है, तो यहाँ से मेरे टेरिस पर से भगवान काशी विश्वनाथ का ये देखिए ये गुंबज दिखता है यहाँ से, और ये पूरा बनारस दिख रहा है आप सबको। तो आप सब भी काशी विश्वनाथ का दर्शन कर लीजिए गुंबज से ही, तो क्योंकि हमने अंदर से वैसे भी वीडियो नहीं बना पाए थे। तो देखिए इस तरह से हम लोग ने थोड़ा टाइम टेरिस पे सब देखे, और ये तो टेरिस की इतने ऊपर हम लोग जाने के बाद वहाँ पे थोड़ा सा फ़ोटो वगैरह निकाले थे, तो अच्छा लग रहा था। और नीचे से देखिए इतना हाइट में जाता है, क्योंकि ये तीन फ्लोर का है, और नीचे है ग्राउंड फ्लोर पे हम लोग ने पार्किंग मुंबई के जैसा बनाए हुए हैं। इस सब का पार्किंग में जो भाड़े से रहते हैं उनका गाड़ी खड़ा हुआ है। हमारी भी बाइक यहीं पे खड़ी हुई है, क्योंकि हम लोग अचानक एक्टिवा से जाने वाले हैं, घर पे बताए नहीं है। अगर हम लोग फोर व्हीलर मंगाते हैं तो फिर मेरे देवर आते हैं बाइक लेके जाने के लिए, तो हम लोग ने प्लान किए चलो बिना बताए हम लोग बाहर से बिल्डिंग इस तरह से दिखता है। तो ये ये इसका पूरा व्यू है। तो अभी हम लोग चल दिए गांव के लिए। तो अभी ये जो वॉचमैन थे इन्होंने सामान वगैरह जो यहाँ पे सब देखभाल करते हैं, तो ये इस पे गाड़ी पे लाद दिए, तो फिर हम लोग निकल पड़े हैं। मैं गांव में रहती हूँ, गांव से हूँ प्रॉपर, तो हम लोग गांव में साड़ियाँ ही पहनते हैं, ड्रेस नहीं पहनते हैं। बट लेकिन हमको 40 किलोमीटर दूरी जाना है, तो उसमें हम लोग को बैठने में भी मुझे कंफर्टेबल नहीं लगेगा, उनको चलाने में भी, और सामान भी हम लोग ने सब बैग वगैरह ले लिए हैं, सूटकेस, तो इसके लिए मैं ड्रेस पहन के जा रही हूँ। शाम को निकले हैं, पहुँचते पहुँचते अंधेरा हो जाएगा, तो सर पे पल्लू वगैरह लेके सीधा हम लोग घर में चले जाएंगे, तो उतना किसी को मालूम नहीं पड़ेगा। इस तरह से आज का मेरा ब्लॉग था। आप सबको कैसा लगा? अगर वीडियो पसंद आया होगा तो चैनल को लाइक करना।